वर्तमान में कौन क्या है, इसका पहला क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री कौन बने हैं। आप सभी जानते हैं 2023 में 5 राज्यों में चुनाव हुए हैं। कौन-कौन से 5 राज्य में पहले ये जान लीजिए। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम में चुनाव हुए हैं। तो छत्तीसगढ़ के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री बने हैं Vishnudev Sai ji. Option number C इसका बिल्कुल राइट है। आपको बता दूं यह यहाँ के चौथे मुख्यमंत्री हैं। नंबर जरूर याद रखना है, करंट अफेयर का मामला है, पूछा जाएगा। इन्होंने किसकी जगह ली है? तो भूपेश बघेल की जगह इन्होंने ली है मुख्यमंत्री पद पर। यहाँ के गवर्नर की बात करें तो वो हैं Vishwabhushan Harichandan ji. Question number second है कि मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों वो बने हैं Mohan Yadav ji. Option number D इसका बिल्कुल राइट है। कौन से नंबर के बने हैं? तो 19वें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं मध्य प्रदेश के। इनसे पहले कौन थे? तो शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री थे। यहाँ के गवर्नर की बात करें तो वो हैं मंगूभाई सी पटेल जी। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में भजन लाल शर्मा जी राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बने हैं। कौन से नंबर के बने हैं? तो 14वें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं। किसकी जगह ली है? तो अशोक गहलोत की जगह कौन बने हैं? भजन लाल शर्मा जी बने हैं। यहाँ के राज्यपाल की बात करें तो वो हैं कलराज मिश्रा जी। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है कि तेलंगाना राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो वो हैं दोस्तों Revanth Reddy ji. Option number 20 का बिल्कुल राइट है। कौन से नंबर के बने हैं? तो केवल दूसरे नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं तेलंगाना राज्य के। इनसे पहले कौन थे पहले नंबर वाले? तो वो थे चंद्रशेखर राव जी। यहाँ के राज्यपाल हैं टी सुंदर राजन जी। ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 5 है कि मिजोरम राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? दोस्तों आपको सभी ध्यान रखने हैं क्योंकि इन 5 में से आने वाले एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो मिजोरम के नए मुख्यमंत्री बने हैं option number B Lal Duhoma ji. जी हाँ दोस्तों, लाल दुहोमा जी छठे नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं मिजोरम राज्य के। इनसे पहले कौन थे? तो जोरामथंगा जी थे। यहाँ के राज्यपाल की बात करें तो वो हैं खंबापति हरि बाबू जी। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त, जिसको हम बोलते हैं चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर CIC, कौन बने हैं पहले दलित? वो आपको बताना है। तो वो बने हैं हीरा लाल सामरिया जी। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट है। अगर बात करें हीरा लाल जी की तो राजस्थान के भरतपुर से बिलोंग करते हैं और इनको शपथ किसने दिलवाई थी CIC पद के लिए? तो जो हमारी राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने इसको शपथ दिलवाई थी। यहाँ से एक छोटा सा फैक्ट और बन सकता है कि भारत के पहले मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? तो वो थे दोस्तों वजाहत हबीबुल्ला जी। ये भी आपको ध्यान रखना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार श्री सोमनाथ ट्रस्ट, जिसको हम बोलते हैं एसएसटी, के हाल ही में नए अध्यक्ष चुने गए हैं। इस बार उनको कितने वर्ष का कार्यकाल मिला है? तो आपको बता दूं एसएसटी के पहले ऐसे अध्यक्ष होंगे जिनका कार्यकाल 5 साल के लिए किया गया है। तो ऑप्शन नंबर 1 इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। यह घोषणा कब की गई थी दोस्तों? तो जो एसएसटी की इस बार की 122वीं नंबर की बैठक थी जो कि गांधीनगर में हुई थी, वहां पर इस बात की घोषणा करी गई थी। आपको यह भी ध्यान रखना है, उल्टे तरीके से भी पूछ सकता है कि एसएसटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो नरेंद्र मोदी जी बने हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है कि स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के नए निदेशक कौन बने हैं? न्यू डायरेक्टर ऑफ एसपीजी। तो अभी हाल ही में आलोक शर्मा जी को नया डायरेक्टर बनाया गया है एसपीजी का। बात करें एसपीजी की तो स्थापना होती है 1988 में और इसका काम क्या होता है? तो दोस्तों जो भी भारत का प्रधानमंत्री होगा उसकी सुरक्षा करना, साथ ही साथ उसके फैमिली मेंबर्स की भी सुरक्षा करना इसका काम होता है। देश के नए केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री किसे बनाया गया है? तो आपको बता दूं नरेंद्र सिंह तोमर की जगह अर्जुन मुंडा जी को देश का नया केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री बनाया गया है। बात करें अर्जुन मुंडा जी की तो आपको बता दूं दोस्तों यह 3 बार सीएम रह चुके हैं झारखंड राज्य के, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट है। हाल ही में रघुवर दास को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों नवंबर 2023 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर ध्यान रखना है। तो आपको बता दूं ओडिशा राज्य के नए राज्यपाल बने हैं कौन? रघुवर दास जी। कौन से नंबर के बने हैं? तो 26वें नंबर के राज्यपाल बने हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें ओडिशा की तो नवीन पटनायक जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है कि हाल ही में इंद्रसेना रेड्डी को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो वो है दोस्तों त्रिपुरा राज्य के नए राज्यपाल बने हैं इंद्रसेना रेड्डी जी। कौन से नंबर के बने हैं? तो 20वें नंबर के राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो वो है मन्निक शो जी। हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक, जिसको हम एसबीआई बोलते हैं, उन्होंने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, तो वो कौन है? तो उसके लिए हिंट है साथियों, उसको मिस्टर कूल के नाम से जाना जाता है, वो है Mahendra Singh Dhoni ji. Option number C इसका बिल्कुल राइट है। एसबीआई की बात करें तो 1955 में इसकी स्थापना होती है 1 जुलाई को। 3 बैंकों के मुख्य ग्रुप से इसको बनाया जाता है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो लगभग जितने भी बैंक हैं सभी का हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पे मिलेगा? मुंबई में मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 14 है कि एसबीआई बैंक के नए प्रबंधन निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो new managing director of State Bank of India किसे नियुक्त किया गया है वो बताना है। तो वो बने हैं Vinay M Tons ji. Option number A इसका बिल्कुल राइट है। यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछ सकता है आपसे कि यहाँ इसके चेयरमैन कौन हैं? तो एसबीआई के नए चेयरमैन हैं दिनेश कुमार खैरा जी। हाल ही में सीबीआई के नए जॉइंट डायरेक्टर की नियुक्ति हुई है, वो कौन बने हैं? तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के नए संयुक्त निदेशक बने हैं, उनका नाम है V Chandrashekhar ji. Option number C इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। बात करें सीबीआई की तो इसकी स्थापना होती है 1963 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे मिलेगा? न्यू दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर। और इसके डायरेक्टर कौन हैं? तो प्रवीण सूद जी इसके डायरेक्टर हैं। हाल ही में राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग, जिसको हम बोलते हैं नेशनल इलेक्शन कमीशन, के हाल ही में नेशनल आइकन किसको नियुक्त किया गया है? तो वो हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री के Rajkumar Rao ji. Option number D इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। बात करें नेशनल इलेक्शन कमीशन की तो इसकी स्थापना होती है 1950 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि नेशनल इलेक्शन कमिश्नर कौन है इंडिया के, तो 25वें नंबर के हैं राजीव कुमार जी, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 17 है कि भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो नई डायरेक्टर जनरल बनी है Indian Council of Forestry Research Education की, तो वो बनी है Kanchan Devi ji. Most important question है, पहली महिला है, आपके एग्जाम में जरूर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा।